नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द इसके multiple Choice questions भी लेकर के आऊंगा। ध्यान रखिएगा, multiple Choice questions का मतलब होता है बहुविकल्पीय प्रश्न। एक प्रश्न रहेगा, उसके चार विकल्प रहेंगे, उनका एक आंसर हमें देना होगा। तो आप लोगों ने पूरे पार्ट को पढ़ लिया है, complete chapter revision, NCERT solutions, most important question. अब हम लोग पढ़ रहे हैं multiple Choice questions. इतनी सारी हमारे पास संग्रह एक पार्ट का हो जाने के बाद ये प्रश्न हम बाद में लाते हैं, जिससे कि आपकी परीक्षा के लिए जो बची खुची मेहनत है वो भी इसमें समाहित हो जाए, कोई भी प्रश्न आ जाए बचना नहीं चाहिए। इस उद्देश्य के साथ ये हमारे mcqs होते हैं। तो आप लोग बढ़िया तैयारी के साथ पढ़िएगा। प्रत्येक पार्ट से आपको 20 से 30 प्रश्न दिए जा रहे हैं और जो आपके बहुविकल्प के रूप में होंगे। तो ध्यान रखिएगा, ये आपकी ये सिक्के नंबर होते हैं, सिक्का अर्थात एक नंबर का है तो एक नंबर ही इसमें मिलने वाला है, इसलिए कोई भी गलती ना हो, ध्यान रखिएगा। उससे पहले मैं आपको एक और बात बता दूं कि magnet brains के द्वारा क्लास सेवन से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक के संपूर्ण विषयों के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम बहुत सुंदर तरीके से नोट्स तैयार करवाए गए हैं शिक्षकों के मार्गदर्शन में। वो नोट्स आपको प्राप्त कैसे होंगे, जिस वीडियो से आप मुझे देख पा रहे हैं उसी के नीचे लिंक पर जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। वो नोट्स भूलिएगा नहीं, क्योंकि वो नोट्स आपके लिए बहुत कारगर है, उत्तम श्रेष्ठ आने के लिए, लाने के लिए, आपकी परीक्षा के लिए विशेष उपयोगी है। एक बार संपर्क जरूर करिएगा, ध्यान रखिएगा। आगे आगे क्लास पर चलते हैं। कक्षा दसवीं क्या लिखा हुआ है, कक्षा दसवीं संस्कृत shemushi द्वितीय भागः janani tulyavatsala multiple choice question. और multiple Choice questions का मतलब आपका बहुविकल्पीय प्रश्नों से है, ठीक, ध्यान रखिएगा। यहां पर देखें, पहला प्रश्न आपका दिया हुआ है और पहले प्रश्न में आपको देखना है इसमें क्या लिखा हुआ है, तीव्र गत्या। क्या लिखा है, तीव्र गत्या इत्यर्थे किम पदम प्रयुक्तम। तीव्र गति गति तीव्र गत्या के लिए यहां पर कौन सा पद प्रयोग किया गया है, कौन सा पद यहां पर प्रयोग किया गया है, वो पद यहां पर देखना है, ध्यान रखें। तो तीव्र गत्या, तीव्र गत्या का मतलब होता है शीघ्र, जल्दी। इस अर्थ में यहां पर कौन सा प्रयोग किया गया है, तो तोदनेन, नुद्यमानः, अशक्तः, जवेन। तो पहली बात तो आपको पाठ ये अच्छे से आना चाहिए, जब तक आपको ये पाठ नहीं आएगा तब तक ये ऐसे प्रश्न आपसे बिल्कुल नहीं बनेंगे। तीव्र गत्वा के लिए पूरे पाठ में लिखा हुआ है सबसे पहले कि जवेन शीघ्रम, जवेन मतलब शीघ्रता से चलने में वो क्या हो रहा था, असमर्थ था। कौन? तीव्र गति से चलने में एक वृषभ माने बैल क्या था, असमर्थ था, इसीलिए तीव्र गत्वा हो जाएगा। तीव्र गत्या का अर्थ किस अर्थ में, जवेन के अर्थ में हो जाएगा। और इत्य अर्थ में यण संधि लगी हुई है। तीव्र गत्या में तृतीया का विभक्ति का एक वचन, जवेन में भी तृतीया विभक्ति का एक वचन है, जवह, जवम, जवेन, जवाय और जवात।
जवश, जवे, ऐसे रूप चलेंगे, राम के समान ही चलेंगे। ठीक, आगे चलेंगे। इसके बाद प्रयुक्तम में प्र उपसर्ग पूर्वक युक्त युज धातु से प्रयुक्तम बनता है, ध्यान रखिएगा, प्र उपसर्ग है और युज धातु से युक्तम बनता है। चजो कुघृण्यतो सूत्र से यहां पर क्या हो जाता है, जा के स्थान पर का हो जाता है। प्रश्न क्रमांक दूसरा है, कृषकाः इति पदस्य विशेषण पदम किम। किसान का विशेषण पद क्या है? किसान का विशेषण पद क्या है? ध्यान रखिएगा, किसान का विशेषण पद क्या है वो यहां पर पूछा जा रहा है। किसान का विशेषण पद, ठीक, तो विशेष पदस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा। क्या लगा है यहां? षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप दिया हुआ है, विशेषणम। और पहले बात तो विशेषण को जान लीजिए, जो कर्ता माने संज्ञा, जो विशे, जो विशेषता बताता है वो विशेषण कहलाता है। जैसे एक आपको उदाहरण दे दूं कि अश्वः, क्या लिखा हुआ है? अश्वः तीव्रम धावति, ये लिखा हुआ है। अब यहां पर आप देखेंगे कि इसका अर्थ क्या निकलेगा, घोड़ा तेज दौड़ता है, ऐसा ही निकलेगा ना अर्थ। ठीक, अगर आप आपको समझ में आ रहा है ना, तो यहां पर लिखा अश्वः तीव्रम धावती। अब विशेषण की बात कर रहा हूं क्योंकि बहुत सारे पद मिलेंगे, बहुत सारे प्रश्न मिलेंगे, इसलिए विशेषण को हम यही समझ लेते हैं। अब यहां पर कौन दौड़ता है, सबसे पहले तो ये देखो कौन दौड़ रहा है, तो घोड़ा दौड़ रहा है। कौन दौड़ता है? घोड़ा। लेकिन घोड़ा कैसा दौड़ता है? तो तीव्र दौड़ता है। कैसा दौड़ता है? तीव्र, तेज दौड़ता है। ठीक, तो यहां पर आप हिंदी में लिखेंगे तो घोड़ा, घोड़ा तेज दौड़ता दौड़ता है। ठीक, ये प्रश्न बना हुआ है। अब यहां पर घोड़ा कैसा दौड़ता है? तेज दौड़ता है। तो यहां पर आपको तेज आपका किसकी विशेषता बता रहा है? घोड़ा कैसा दौड़ता है? तेज दौड़ता है। तो तेज यहां पर विशेषण है। क्या विशेषण है? जैसे मैंने यहां पर कह दिया है कि सुंदर, सुंदरी नारी, सुंदरी नारी, ये पद लिखा है। नारी कैसी है बताओ जल्दी से? सुंदरी। तो नारी की, नारी की विशेषता कौन सा पद बता रहा है? सुंदरी। तो ये इसका विशेषण है। तो यहां पर भी आपको किसान का विशेषण बताना है कि किसान शब्द है जो, इस पद का विशेषण क्या है जो पाठ में आया हुआ है। कश्चित क्रुद्धा एकः अतः, आपके पाठ में दिया हुआ है, पाठ में जो किसान से पहले लगा होगा वही विशेषण होगा। ध्यान रखिएगा, जो किसान से पहले लगा होगा, कृषकः कश्चित कृषकः, क्या हो जाएगा? कश्चित कृषकः, कोई किसान। तो कोई किसान था इसलिए किसान का विशेषण यहां कौन है? कश्चित लगा हुआ है।
प्रश्न समझ में आया? कृषका में प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप भी लगा है, ये भी ध्यान रखना। कृषका में क्या लगा हुआ है? प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप भी लगा हुआ है, जैसे रामः वैसे ही कृषका। प्रश्न क्रमांक तीसरा दिया है, प्रश्न क्रमांक तीसरे पर चलेंगे। यहां लिखा हुआ है उत्थिता। क्या लिखा है? उत्थिता इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किम। उत्थिता माने उठने के लिए, उठाने के लिए, उठ उठते। इसमें इस क्रिया का कर्ता कौन है? इस ये किसको उठाने की बात कर रहे थे? ठीक, तथा वृषः अपि तथापि, किसको उठाने की बात कर रहे थे? कौन उठ रहा था? कौन उठ रहा था? तो यहां निश्चित है कि वृषा बैल को उठाने की बात की जा रही थी। तो उठाना किसको उठाना था? बैल को। तो यहां पर वृषा बैल हो जाएगा, यहां वृषा भी हो जाएगा और यहां वृषभा ऐसे भी लिख सकते हैं, वृषभा प्रथमा विभक्ति का एक वचन और वृषा भी हो जाएगा। तो यहाँ बैल के लिए आया। उत्थिता का कर्ता कौन है? अब यहाँ पर बात ध्यान रखना कि जो कर्तरी है, कर्तरी का मतलब होता है कर्ता, कर्तरी का मतलब कर्ता, और जो वाक्य में काम करने वाला होता है, जैसे आपसे कह दिया जाए कि रामः विद्यालयम विद्यालयम गच्छति, राम विद्यालय जाता है। इस वाक्य में अगर आपसे कर्ता पूछा जाएगा तो कौन विद्यालय जाता है? राम। तो ये आपका कर्ता है। इस वाक्य को करने वाला कौन है? इस वाक्य को पूरा करने वाला कर्ता राम है। तो राम यहां पर कर्ता है और इसी को हम कहेंगे कर्तरी, और इसे हम कौन सी वाक्य, कौन सा वाक्य कहेंगे? कर्तरी वाक्य या कर्तरीवाच्य, कर्तरीवाच्य कहेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें कर्ता प्रधान है और क्रिया कैसी लगी हुई है? द्वितीय विभक्ति में, और कर्ता के अनुसार क्रिया लगी हुई है, इसीलिए कर्म यहाँ द्वितीय में रहेगा और क्रिया क्रिया लग जाएगी कर्ता के अनुसार, तो समझ लेना कर्तरीवाच्य होगा, इसीलिए इसको कर्तरीवाच्य कहा जाएगा। और इसको कर्मवाच्य बनाना है तो रामेण क्या हो जाएगा यहाँ? रामेण, रामेण विद्यालयम, विद्यालयम क्या हो जाएगा यहाँ? गम्यते, गम्यते। ये आपकी क्या है? कर्म के अनुसार क्रिया लग जाएगी और एक वचन में क्रिया पहुंच जाएगी, क्योंकि कर्म हमारा एक वचन का है। ठीक, ध्यान रखिएगा, गम्यते चल जाएगा। आगे देखें, आगे देखेंगे वृषा हो गया है, तो यहां पर कर्तरी कर्ता कौन है? बैल, बैल को उठाया जा रहा था, वृष को, वृषभ को। प्रश्न क्रमांक चार, प्रश्न क्रमांक चार रहेगा जिसमें आपका दिया है तम दुर्बलम, तम दुर्बलम डॉट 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 अत्र तम इति सर्वनाम पदम कस्मै प्रयुक्तम, किसके लिए प्रयोग किया गया है? कस्मै, कहा कम कैन कस्मै, ठीक, किसके लिए प्रयोग किया गया? तम दुर्बलम, वह दुर्बल है। कौन? बलिवर्धा बैल, कृषका किसान, वृषभाय माने बैल और कृषकाय माने किसान के लिए। तो कौन यहां पर क्या है? कसमई, चतुर्थी विभक्ति लगी है। पहली बात तो ये देख लेना, कहा कम केन कसमई कस्मात् कस्य कस्मिन दिया हुआ है। तो यहां पर आप देख रहे हैं कसमई चतुर्थी विभक्ति, तो किसके लिए, कौन दुर्बल था? वृषभाय, बैल दुर्बल था, इसलिए वृषभाय हो जाएगा चतुर्थी विभक्ति। वृषभाय क्यों चतुर्थी लगी है? क्योंकि यहां पर आपका बनेगा वृषभः, वृषभम, वृषभैन, वृषभैन, वृषभैन लिख दीजिए, क्योंकि षटकोण वाला सा पहले यहां हो जाएगा वृषभाय, वृषभाय। चतुर्थी विभक्ति आ गई ना, तो देखो कसमई के सामने है ना, इसीलिए जो विभक्ति यहाँ प्रश्न में होगी प्रश्नवाचक सर्वनाम में, वही हमारा आंसर मान्य होगा। यहाँ पर देखो बलिवर्धा माने भी तो बैल होता है, ये नहीं हो सकता था क्या? लेकिन नहीं हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर वृषभाय चतुर्थी लगना है, यहाँ प्रथमा लगी हुई है। आगे देखेंगे, इसका चौथे नंबर का प्रश्न हो गया है। इसके बाद पांचवें नंबर के प्रश्न को देखेंगे। पांचवें नंबर का प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, ध्यान से देखना है आपको। छितौ, क्या लिखा है? छितौ इत्यर्थे किम पदम प्रयुक्तम। छितौ सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा है, क्षिति के रूप चलेंगे, क्षिति, और क्षिति माने क्या होता है? पृथ्वी। क्षिति माने क्या होता है? पृथ्वी, ध्यान रखिएगा, क्षिति माने पृथ्वी होता है। और पृथ्वी का यहां पर कोई ऐसा दिख रहा है जो आपको पर्यायवाची लग रहा हो? शुभे, सुरभे, भूमौ, पतितौ, ठीक। तो एक कॉमन सेंस ये भी लगा सकते हो कि इसमें मात्रा लगी है तो इसमें मात्रा है तो ये भी हो जाएगा, तो बिल्कुल निश्चित हो जाएगा। इसमें सप्तमी का एक वचन रूप लगा है, इसमें सप्तमी का एक वचन रूप लगा है, यही इसका आंसर सही हो जाएगा। इत्यर्थे, इति प्लस अर्थे, तो यहाँ यण संधि हो जाएगी, इति प्लस अर्थे, यहां यण संधि ई त ई प्लस अर्थ दिया हुआ है, इत्यर्थ, इत्य ई के स्थान पर क्या हो जाएगा, या हो जाएगा, अर्थे का आ इसमें मिल जाएगा, अर्थे दिया हुआ है तो यहां बनेगा आपका इत्यर्थे, बन जाएगा इत्यर्थे। ठीक, चलिए कस्मिन वो किम, किम माने क्या, पदम माने पद, प्रयुक्तम प्र उपसर्ग पूर्वक युज धातु से प्रयुक्तम बन जाएगा, प्रयुक्तम बन जाएगा कि नहीं। चलिए आगे देखें, इसका आप आंसर देख लीजिए, आंसर क्या हो जाएगा, भूमौ। भूमौ भी सप्तमी विभक्ति का हमारा क्या होगा, रूप होगा, ध्यान से देखें। फिर प्रश्न क्रमांक पांच के बाद प्रश्न क्रमांक छह पर चलेंगे। प्रश्न क्रमांक छह हमारा है, कह रहा है कि ताम अपृच्छत, अत्र ताम सर्वनाम, सर्वनाम पद कस्याः कृते प्रयुक्तम। ताम अपृच्छत माने उससे पूछा, उससे कौन पूछते हैं, किससे पूछा गया, तो ताम अत्र, यहां ताम सर्वनाम पद कस्याः कृते प्रयुक्तम, किसके लिए प्रयोग किया गया है। तो देवराज इंद्र ने पूछा था, किससे पूछा था, सुरभे, सुरभई, सुरभि इंद्रस्य या वृषभस्य, किससे पूछा था। तो आप देख लीजिए पहले यहां कि सबसे पहले ये प्रश्न निर्माण करने वाला सर्वनाम किस विभक्ति का लगा, तो यहां स्त्रीवाची का लगा है, तो का, काम, कया, कश्यई, कश्यई, कश्याह, कश्याह, कश्याम, इतना यहां पता चल गया है कि ये षष्ठी विभक्ति और पंचमी विभक्ति में बनता है। लेकिन षष्ठी विभक्ति और पंचमी विभक्ति में यहाँ देख लेना है कि स्त्रीवाची पद, अब यहाँ पर आपको देखना है कि इंद्र तो पहले कट जाएगा, वृषभ पहले कट जाएगा, क्योंकि ये दोनों तो पुल्लिंग में आते हैं, इंद्र में ये दोनों आ ही नहीं सकते हैं। अब यहाँ पर सुरभि दिया हुआ है और सुरभि दिया हुआ है, तो पंचमी विभक्ति तो यहाँ पर कहीं पर है ही नहीं है, पंचमी भी नहीं है, तो ये कस्याह कहाँ का होगा, षष्ठी विभक्ति का। और जब षष्ठी विभक्ति का होगा तो ये प्रथमा विभक्ति है, ये प्रथमा विभक्ति लगी हुई है और इसमें षष्ठी विभक्ति लगी हुई है, मतलब ये वाला आंसर हमारा राइट होगा। क्या होगा, ये राइट होगा। चारों तरफ से घुमा फिरा करके इतना घूम जाओ पूरे प्रश्न पर कि प्रश्न बच करके नहीं जाना चाहिए, एक भी आंसर नहीं छूटना चाहिए। कैसे नहीं बनेगा, आपको पाठ याद है तो पाठ से सीधे आप अर्थ से निकाल लो, नहीं लगा रहा है तो यहां स्त्रीवाची है तो स्त्री को ढूंढ लो, तो 50% हमारे आंसर हो जाएंगे, ये निकल जाएंगे। फिर इसके बाद 50% बचे हुए हैं, चार दो। अब दो में से देखो कि इसमें कौन सी विभक्ति लगी हुई है, तो इसमें जिस विभक्ति का प्रयोग हो वही विभक्ति का हमारा आंसर राइट हो जाएगा। इसलिए हमें चारों तरफ से सोच करके चलना होगा।
का नंबर का हमारा आंसर सही हुआ कि नहीं हुआ? आपका कौन सा हुआ जरा जल्दी से बताएं। ठीक, चलिए प्रश्न क्रमांक सात के बाद प्रश्न वो छह के बाद सात पर, सात पर चलेंगे। प्रश्न क्रमांक सात हमारा होगा आपृच्छत। आपृच्छत इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किम। आपृच्छत इति क्रियापदस्य मतलब यहां लंग लकार की बात कर रहे हैं, पृच्छ धातु है, आ उपका इसमें जुड़ जाता है, आ और पृच्छ धातु रहेगी। ठीक, पृच्छ धातु रहेगी यहां पर, और ये लंग लकार में बनेगा तो क्या बनेगा? आ पृच्छत, अपृच्छताम, अपृच्छताम, अपृच्छन, अपृच्छन, अपृच्छन। ठीक, ऐसे बनेगा। मध्यम पुरुष में बनेगा तो आपृच्छ बन जाएगा, आपृच्छ, आपृच्छत, अपृच्छतम, और यहां बन जाएगा अपृच्छत, अपृच्छत, यहां आपका हलंत नहीं लगेगा। ठीक, ये प्रथम पुरुष में आ जाएंगे, मध्यम पुरुष ऐसे उत्तम पुरुष में चल जाएंगे। तो यहां पर बात कर रहे हैं आपृच्छत, तो ये एक वचन का रूप लगा हुआ है, लंग लकार का लगा हुआ है। और यहां पर उन्होंने पूछा है कि इसका कर्ता कौन है, कर्तृपदम पूछ रहे हैं। देखो ये लिखा है कर्तृपदम। पहले पहले ही प्रश्न में मैंने बताया था कि कर्तृ किसे कहा जाता है, जो कर्ता होता है वही कर्तृपद है। तो आपृच्छत सुरभि, वृषभा, सुराधिपः या सुभे, किससे पूछा गया था बताइए जल्दी से। सुराधिपा किससे पूछा गया था? सुरभि से। सुरभि से पूछा गया, लेकिन पूछा किसने था? सुराधिपा, इंद्र के द्वारा पूछा गया था। इसीलिए इंद्र के द्वारा पूछने के कारण ही इसका कर्ता इंद्र ही होगा। सुराधिपा माना इंद्र होता है, सुर प्लस अधिपा बराबर सुराधिपा, देवताओं का अधिप माने स्वामी या राजा। तो यहां सुराधिपा दिया हुआ है। ठीक, चले तो यहां सुराधिपा इंद्र का पर्यायवाची है और दीर्घ संधि भी है, ध्यान रखना, प्रथमा का एक वचन रूप भी है। चारों तरफ से गोलमोल हो जाओ, बचना नहीं चाहिए प्रश्न। ठीक, प्रश्न क्रमांक सात के बाद प्रश्न क्रमांक आठ पर चलेंगे। आठवां हमारा प्रश्न होगा, इसमें क्या दिया हुआ है ध्यान से देखें, अवस्था। अवस्था इति पदस्य, अवस्था इति पदस्य विशेषण पदम किम। अवस्था जो शब्द दिया हुआ है इस पद का विशेषण पद क्या है। अभी मैंने आपको जस्ट इसके दो दो चार दो तीन प्रश्नों के पहले ये बताया है कि विशेषण क्या होता है। जो विशेषता को बतलाने वाले पद होते हैं उन्हें हम विशेषण कहते हैं। ठीक, जैसे मैंने बताया कि कृष्ण, वो ये कृष्ण सर्पा ये दिया, कृष्ण सर्पा दिया है आपने, ये बहुत बार कर्मधारय समास में उदाहरण भी देखा होगा, देखा होगा कि नहीं। जैसे पीताम्बर, पीताम्बर दिया है ना, ये इसी से आप देखें। अब इनको अलग अलग करेंगे तो सर्प माने सांप, कृष्ण माने काला, तो काला सर्प, सांप कैसा है? काला, तो सांप की विशेषता क्या है? काला।
ठीक है ना, कृष्ण वर्ण का है, काले वर्ण का है सर्प। फिर यहां पर अंबर, अंबर माने आकाश, ठीक है ना, व्योम गगन आकाश नभ अंबर शून्य महान, ये आकाश के पर्यायवाची होते हैं, तो अंबर आ गया है। और अंबर यहां पर उन्होंने कहा तो अंबर कैसा है, बोले पीतांबर, पीला है अंबर, पीला है जो अंबर, पीतांबर, नीलांबर, बागांबर, ऐसे बनते हैं। तो ये अंबर की, बादल की विशेषता को दर्शाने वाला है। ये अंबर माने वस्त्र भी होता है, तो पीले हैं वस्त्र जिसके, तो फिर बहुव्रीहि समास में पहुंच जाता है। तो अब अंबर माने वस्त्र भी होता है, बादल भी होता है, तो अंबर पीले हैं वस्त्र, तो यहां पर विशेषता, अंबर कैसे हैं, वस्त्र कैसे हैं, पीले, तो यहां पर जो पीत है ये विशेषण का पद है, कृष्ण है ये विशेषण का पद है, तो यहां पर भी अवस्था का कोई विशेषण पद जरूर होगा। और पाठ में आया हुआ है इमाम अवस्थायाम, इस अवस्था में किसान को ये ये समझ में नहीं आता कि इस अवस्था में वृषभ है, बैल है, और वो इमाम शब्द होगा, इमाम, ध्यान रखिएगा आपके पाठ में दिया हुआ इमाम अवस्थायाम, ठीक। तो यहां विशेषण पद आपका यहां इमाम हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक आठ के बाद प्रश्न क्रमांक हम नौ पर चलेंगे। किस पर चलेंगे? प्रश्न क्रमांक नौ दिया हुआ है, ध्यान से देखिएगा, लिखा हुआ है सोचामी, सोचामी इति क्रियापदस्य, सोचामी इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किम। यहां पर भी सोचामी, कौन सोचता है, कौन सोचता है बता जरा, कौन सोच रहा था? सुरभि, गाय सोच रही थी। लेकिन यहां पर यह देख लेना है कि गाय के लिए और कोई पद तो प्रयोग नहीं किया गया, ठीक। तो सोचामी इति क्रियापद, ये तो क्रियापद है, सोचने के लिए ये क्रियापद है, और इसका कर्ता कौन है, यहां पर भी वही प्रश्न पूछा जा रहा है। इसके सेकंड जो अभी इसके पहले पढ़ चुके हैं दूसरे नंबर पर। तो सुरभि तो सोचती है, लेकिन अहम शब्द लगा हुआ है उत्तम पुरुष, कहां का लगा हुआ है? यहां उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया लगी हुई है सोचामी, सोचामी, सोचावा, सोचामह, ऐसे बनेगा, सोचामी, सोचावा, सोचामह, सोचामह, ये आपकी क्रिया लगी हुई है, ठीक। उत्तम पुरुष एक वचन, अब उत्तम पुरुष एक वचन में यहां बनेगा आपका अहम, आवाम, वयम। तो आप देख लें अहम के साथ सोचामी लगता है, तो यहां देखो अहम तो नहीं है, अहम भी दिया हुआ है, तो बस यहां देख लेना है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, अहम हो जाएगा, बाकी तो कहीं है ही नहीं। इस प्रकार से भी देखना पड़ता है। आपने तो देख लिया कि कौन सोचता है, बोले गाय सोचती है, आप ये लगा करके आ गए, राम राम, नंबर गया।
नंबर गया। ये सारी चीजें विचार करनी होंगी। अब हम टेंथ क्लास में आ गए, ध्यान रखिएगा टेंथ क्लास दसवीं की क्लास है, ऐसी वैसी क्लास नहीं है, बोर्ड एग्जाम था, बोर्ड एग्जाम है, ठीक। तो आपको सारी चीजें सोच विचार कर ही कार्य करना होगा, क्योंकि इसमें एक भी अगर प्रश्न चूक गया तो समझ लेना कि हम एक सीढ़ी से नीचे आ जाएंगे। एक एक नंबर में सीढ़ियां चेंज होती हैं और आपको अगर अपना स्थान का बरकरार रखना है तो एक एक नंबर पर काम करना होगा, और वो काम आप लोगों को कोई नहीं देगा, मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा आप लोगों को दिया जा रहा है फुल मेहनत के साथ। फिर भी आपसे कोई रुपया पैसा नहीं लिया जाता है, कोई भी आपसे चार्ज नहीं लिया जाता, निःशुल्क सेवा दी जा रही है। और यहाँ पर तन मन धन के साथ सारे शिक्षक पूरी टीम काम कर रही है, तो आपको भी विशेष रूप से इस पर अपना जोर लगाना है और एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, ध्यान रखिएगा, ठीक। सोचामी इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किम अहम। यहां पर कौन है इसका कर्ता? इसका कर्ता हो जाएगा अहम। अहम सोचामी, मैं सोचती हूं, मैं सोचती हूं, ठीक। कौन सोच रही थी? सुरभि सोच रही थी। आगे देखें, प्रश्न क्रमांक 10 पर चलेंगे और प्रश्न क्रमांक 10 क्या कहता है? अहम इति सर्वनाम पदम कस्यै प्रयुक्तम। अहम जो पद है वो किसके लिए प्रयोग किया गया है? अभी आपने प्रश्न किया जस्ट इसके पहले, आप तत्काल लगाएंगे अहम किसके लिए आया था, कौन सोच रहा था, बताइए जल्दी से, वही इसका आंसर हो जाएगा, उसी के लिए ये प्रयोग किया गया है। आप अगर आंसर में आपको समझ पा रहे होंगे तो आप आंसर में कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर दें। इस जब तक मैं वेट कर रहा हूं जब तक आप लोग लिख करके नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि अभी जस्ट इसके पहले मैंने बताया कि मैं सोचती हूं, ऐसा प्रश्न आया था, तो अहम शब्द किसके लिए आया था? गाय के लिए। और गाय कौन थी? सुरभि। सुरभि कौन थी? धेनुओं की माता। किसकी माता थी? धेनु नाम माता। सुरभि किसकी थी? धेनुओं की माता थी, सभी गायों की माता थी। इसीलिए अहम पद किसके लिए प्रयोग किया गया है? ऑप्शन में देख लीजिए, कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, ध्यान रखिएगा। और तब तक मैं आपको यहां बता रहा हूं, अहम उत्तम पुरुष का एक वचन सर्वनाम पद यहां लगा हुआ है कस्यई, और कस्यई कहां का रूप लगा हुआ है? का, काम, कया, कस्यई, चतुर्थी विभक्ति का रूप लगा हुआ है कस्यई, कस्याह, कश्याह, कश्याम, कश्याम दिया हुआ है, देख रहे हैं ना, यहां पर आपका कश्याम हो गया है। तो किसके लिए आया हुआ है? अब आप आंसर में दे चुके होंगे, मुझे मालूम है, एक बार मैच कर लीजिए आपका आंसर सही है कि नहीं। सुरभ्यई क्या आ जाएगा? यहां कस्यई लिखा है तो चतुर्थी विभक्ति में सुरभ्यई हो जाएगा, चतुर्थी विभक्ति एक वचन का रूप।
ध्यान रखना इस बात का, ठीक। और सुरभि दिया हुआ है, सुरभे, ये षष्ठी विभक्ति लगी हुई है, इंद्राय कट जाएगा और इंद्र कट जाएगा, क्योंकि ये तो कोई सवाल ही नहीं उठता, यहाँ स्त्रीवाची लगा है तो स्त्री में ही चर्चा करनी पड़ेगी। तो यहाँ तो षष्ठी विभक्ति लगी है और लेकिन यहाँ चतुर्थी लगी है तो चतुर्थी का सुरभ्य ही लेना पड़ेगा आंसर में। किस किसने बी नंबर लगाया है वो जल्दी से इसमें आप कमेंट करके बता दें, क्योंकि आपका आंसर, एक आंसर आपके एक नंबर की बढ़ोतरी करता है और परीक्षा में स्कोरिंग सब्जेक्ट है संस्कृत, ध्यान रखिएगा। आप अगर समझते जाएंगे तो एक भी प्रश्न आपका कमजोर नहीं होगा और आपके 90 प्लस 95 प्लस नंबर आएंगे, ध्यान रखिएगा। क्योंकि ध्यान रखना इस बात का कि संस्कृत आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट है। आपका साइंस हो गया है, सोशल साइंस हो गया है, यहाँ पर नंबर आप लोगों के कट सकते हैं क्योंकि इसमें बहुत लेंदी आंसर देने होते हैं। यहाँ तो एक प्रश्न है, एक पद में आंसर देना है, यहाँ तो कुछ नहीं करना है, राम राम है, बढ़िया से पढ़ते जाओ मस्ती के साथ, उत्तर देते जाओ मस्ती के साथ, ऐसा काम है संस्कृत में। बस थोड़ी सी मेहनत होती है, शुरुआत से हम समझ लें, मतलब हमारा खेल खत्म। पूरी साल है संस्कृत हमें नंबर देती है, ये हमारी परसेंटेज को बढ़ाने वाला सब्जेक्ट है, ध्यान रखिएगा, ठीक। हालांकि हिंदी भी है लेकिन हिंदी में लिखना ज्यादा होता है, ठीक। तो दोनों हमारे स्कोरिंग सब्जेक्ट हैं, विशेष रूप से ध्यान रख लेना। तो यहां पर संस्कृत आपके स्कोर को बढ़ाएगी, बिल्कुल भी आप निश्चिंत रहिए, पढ़ते रहिए, विश्वास रखिए। अगर आपने ये आपने magnet brains को चुना है तो आप समझ लीजिए कि हम आप पर खरे उतरेंगे तो आप भी आप हमारे ऊपर खरे उतरेंगे। और निःशुल्क सेवा है, कोई आपसे कमिटमेंट नहीं है, लेकिन आपका रिजल्ट देने की आपको कमिटमेंट करनी ही होगी। रिजल्ट आपको देना होगा। क्यों? क्योंकि आप लोगों के लिए शिक्षक यहाँ पर बिल्कुल तन और मन से लगे हुए हैं, पूरी टीम तन मन धन से काम कर रही है। और उसके लिए आपके लिए मैंने अभी इसके पहले भी बताया था कि विशेष रूप से इतने सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में कई महीनों से चल रहा था काम, वो नोट्स आपकी परीक्षा के लिए तैयार करवाए गए हैं। तो उन नोट्सों को जरूर से जरूर आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के ई नोट्स और ई बुक्स की जानकारी जरूर लीजिएगा, क्योंकि वो नोट्स विशेष रूप से आपकी परीक्षा के लिए ही तैयार करवाए गए हैं। ठीक, चलिए आगे देखते हैं प्रश्न क्रमांक ग्यारह। ग्यारह नंबर का हमारा प्रश्न होगा, इसमें लिखा हुआ है देवानाम राजा इति पदस्य पर्याय पदम किम। देवताओं के राजा, देवताओं के राजा, षष्ठी विभक्ति लगी हुई है देवानाम, देवानाम में षष्ठी विभक्ति का बहुवचन लगा हुआ है और राजा मतलब राजा, राजा मतलब राजा, देवताओं का राजा इति पदस्य पर्याय पदम, इसका पर्यायवाची पद कौन सा प्रयोग किया गया है हमारे पाठ में, वो यहां ढूंढ करके लिखना। कश्चित वह तेन त्रिदशाधिपाः, कौन किया गया है, तो निश्चित है कि आपसे बन जाएगा कि त्रिदशाधिपाः यहां पर शब्द प्रयोग किया गया है देवानाम राजा, देवताओं के राजा के लिए, राजा इंद्र, इंद्र के लिए त्रिदशाधिपा शब्द प्रयोग किया गया है। प्रश्न क्रमांक 11 के बाद आगे चलेंगे हम।
प्रश्न क्रमांक बारह पर, बारह नंबर का प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा। लिखा हुआ है इदम श्लोकम कह कथयति। ठीक, यह श्लोक, इस यह श्लोक को कौन कह, कथयति माना कहता है। इदम श्लोक कौन, अर्थात जितने भी यहाँ पर श्लोक दिए गए हैं इन श्लोकों को किसने कहा है, यहाँ पर यही पूछा गया है। ठीक, इदम श्लोकम का कथयति। ठीक, तो यहाँ कथयति रूप लगा हुआ है तो कथ धातु है, कहने के अर्थ में कथ कथने धातु है, तो यहाँ कथयति कथयता कथयंती ऐसे रूप बने हैं। ठीक, तो यहाँ कर्मवाच की क्रिया बनी हुई है, का प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप लगा है और स्त्रीवाची का रूप लगा हुआ है। श्लोकम माने श्लोक को, तो द्वितीय विभक्ति, इदम हमारा रूप लगा हुआ है यह। ठीक, तो यहाँ जितने भी श्लोक बोले गए हैं किसके द्वारा, सुरभि के द्वारा बोले गए हैं। धेनु नाम सुरभि माता, धेनु नाम माता, गायों की माता सुरभि के द्वारा जितने भी श्लोक बोले गए हैं उसी के द्वारा बोले गए। ठीक, आगे चलते हैं। प्रश्न क्रमांक द्वादश के बाद त्रयोदश नंबर का प्रश्न होगा, ध्यान से देखिएगा। यहां पर आप देख पा रहे होंगे तेरह नंबर का प्रश्न, तेरह नंबर का प्रश्न है और लिखा हुआ है सुरभि। क्या लिखा है? सुरभि इति पदस्य, सुरभि इति पदस्य विशेषण पदम किम। सुरभि जो पद है प्रथमा विभक्ति का एक वचन है। ठीक, सुरभि जो दिया हुआ है कहाँ का रूप दिया हुआ है? प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप दिया है। प्रथमा विभक्ति एक वचन, इति पदस्य षष्ठी विभक्ति लगी हुई है। क्या लगी हुई है? षष्ठी, षष्ठी विभक्ति एक वचन का रूप दिया हुआ है पदस्य। जैसे पदम पदे पदानि, पदम पदे पदानि, पदेन पदाय पदात पदस्य पदे, इस प्रकार से रूप बनेगा तो षष्ठी विभक्ति में पदस्य बनेगा। और विशेषण पदम मैं आपको बार बार फिर बता चुका हूं कि विशेषण का मतलब होता है जो संज्ञा की विशेषता को बताता है, जो संज्ञा और सर्वनाम आदि पदों की विशेषता को दर्शाने वाले पद को विशेषण कहते हैं। और जो विशेषता को दर्शाता है, मैं आपको उदाहरण में फिर से वही बता रहा हूं कि जैसे लाल टोपी, लाल टोपी, लाल टोपी का मतलब लाल टोपी, टोपी कैसी है? लाल, और लाल रंग की टोपी है तो टोपी का टोपी की विशेषता क्या है? लाल है। जैसे मैंने कह दिया है आपको कि हरा, हरा गुलाब, हरा गुलाब नहीं होता है, पीला गुलाब होता है। अरे होता है भाई, पीला गुलाब तो होता है, और पीला गुलाब भी होगा, और फिर इसके बाद लाल गुलाब भी होगा। गुलाब का आपने देखा होगा नाइन्थ क्लास में आपका क्या दिया हुआ है, देखें ध्यान से, ठीक है ना। तो लाल गुलाब हो या पीला गुलाब हो, कोई भी हो, लेकिन पटल शब्द आया है गुलाब के लिए, ध्यान रखिएगा पटल। और आपने उसने पाटलिपुत्र वैभव में पढ़ा होगा, ठीक है ना। तो पाटलिपुत्र वैभव नामक एक पाठ है, तो उसमें आप लोगों ने देखे होंगे। अब यहाँ देखें तो पटल शब्द यहाँ गुलाब के लिए कहा गया है।
अब यहाँ विशेषण गुलाब लाल था तो सुरभि भी यहाँ विशेषण सुरभि की विशेषता है। पृष्ठा वात्सल्यम इति इंद्रेण। क्या है सुरभि, क्या है? पृष्ठा माने सुरभि से पूछा। किससे पूछा था? सुरभि से। पृष्ठा माने पूछा, तो किससे पूछा? बोले सुरभि से पूछा। तो यहाँ सुरभि की विशेषता पूछने से है। ठीक, वैसे वात्सल्यम भी आ जाएगा यहाँ पर, कोई नहीं। सुरभि की विशेषता क्या है? माता कैसी थी? वात्सल्यमयी थी। तुल्य जननी तुल्यवत्सला। तो प्रश्न क्रमांक तेरह के बाद प्रश्न क्रमांक चौदह पर चलेंगे। किस पर चलेंगे? चौदह पर चलेंगे। और यहां पर ध्यान से देखेंगे, भवान इति सर्वनाम पदम कस्मै प्रयुक्तम। भवान जो शब्द आया है यहां पर किसके लिए प्रयोग किया गया है? तो सर्वनाम पद है, सर्वनाम पद है भवान। भवान इति सर्वनाम पद, कस्मै तो कह कम कैन कस्मै, कह कम कैन कस्मै कस्मात् कश्यो कस्मिन, कस्मिन दिया हुआ है। तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे क्या लगा हुआ है, ये आपका कस्मै चतुर्थी विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति लगा है। तो किसमें, इसमें चतुर्थी विभक्ति किसमें लगी हुई है? भगवान किसके लिए आया है? इंद्रा में प्रथमा विभक्ति, वृषभा में प्रथमा, सुरभि में प्रथमा, तो इंद्राय में चतुर्थी विभक्ति किसके लिए प्रयोग किया गया है? बतला दें जल्दी, आप आंसर में लिख करके दे दीजिए, मैं अभी टिक नहीं लगाया हूं। फिर इसके बाद देखते हैं, चेक करते हैं किस किस का सही है। जल्दी से लगाइए, कौन लिख रहा है? ए बी सी डी के रूप में भी आप लिख सकते हैं। देखें जरा किसके लिए भगवान प्रयोग किया गया है। मैंने तो अपना ओपिनियन दे दिया, बताइए आपका ओपिनियन क्या है, जल्दी से चेक कर लीजिएगा। इंद्र के लिए, ठीक, भगवान शब्द आया है इंद्र के लिए, ध्यान रखिएगा। चले आगे देखेंगे, प्रश्न क्रमांक चौदह के बाद प्रश्न क्रमांक रहेगा हमारा पंद्रह। प्रश्न क्रमांक पंद्रह पर चलेंगे और दिया हुआ है सरलतया। सरलतया तृतीया विभक्ति का एक वचन दिया हुआ है। पहली बात तो ये जान लो, सरलतया इति पदश, इस पद का विपरीतार्थकम मन विलोम पद, विपरीतार्थक पद, ठीक, विलोम पद पदम किम माने क्या, विपरीतार्थक पद क्या है, ठीक। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि सरलतया के लिए तृतीय विभक्ति सबसे पहले इसमें कौन सी दी गई है वो देख लो। दैन्यम में तो द्वितीय विभक्ति दी हुई है, बोढुम में द्वितीय, बहुधा में प्रथमा, कृच्छ्रेण में तृतीया, तो कृच्छ्रेण हो जाएगा, ये तो स्वाभाविक है। लेकिन दोनों का अर्थ और जान लो, कृच्छ्रेण में आपका तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, इसका मतलब होता है कठिनता से, और सरलतया माने सरलता से, ठीक। तो ध्यान रखिएगा, बनेगा विपरीतार्थकम, विपरीत प्लस अर्थकम बराबर विपरीतार्थकम, दीर्घ संधि लगी हुई है, विपरीत अर्थ को देने वाला। प्रश्न क्रमांक पंद्रह के बाद प्रश्न क्रमांक चलेंगे सोलह पर। देखें, सोलह नंबर का प्रश्न आपका क्या होगा? ये पीडयति इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किम। पीडयति जो पद दिया हुआ है इसका क्रियापद का कर्तृपद क्या है? इसका ये क्रियापद है लेकिन इसका कर्ता क्या है, इसका कर्ता कौन सा है, ये किसके द्वारा पीड़ा दी जा रही है, किसको दी जा रही है, दोनों चीजों को सोचो। तो किसान के द्वारा दी जा रही है, सह दीनः बहुधा, किसके द्वारा दी जा रही है? पीडयति, किसान दे रहा है किसको? बैल को। किसको दे रहा है पीड़ा? पीड़ा बैल को दे रहा है, लेकिन कौन दे रहा है? कृषक, माने किसान दे रहा है, इसलिए कृषकः पीडयति। तो ये प्रथमा विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, पूरा वाक्य बन जाएगा हमारा कृषकः पीडयति, पीडयति, कृषकः पीडयति बन जाएगा। तो यहां पर आपका कृषकः पीडयति हो जाएगा और ये आपका सीधा कर्मवाचक पीड़ा देना, प्रथमा का एक वचन और कर्ता के अनुसार क्रिया लग जाती है, ठीक। तो यहां पर पीडयति बन गया। चलें आगे, प्रश्न क्रमांक सोलह के बाद सत्रह नंबर पर चलेंगे। प्रश्न क्रमांक सत्रह पर चलेंगे। इसमें ध्यान से देखिएगा क्या लिखा हुआ है आपका सत्रह नंबर में, मे, मे इति सर्वनाम पदम कस्यै प्रयुक्तम, मे इति सर्वनाम पदम कस्यै प्रयुक्तम। मे वैकल्पिक रूप लगा हुआ है, मैं माना मेरा या मेरी, मे का मतलब क्या लगा हुआ है? मेरा या मेरी, मे का मतलब मेरा या मेरी। तो इति सर्वनाम पदम, ये जो सर्वनाम पद है आपको मैं बता दूं ये कहाँ का है। जैसे आप लोगों ने वो देखे ना अस्मद के रूप, अहम, माम, मया, मह्यम, मत, मम, मयि, ठीक। यहां आ जाएगा हम आवाम, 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 आवाभ्याम, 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 आवयोः, आवयोः, ठीक। यहां पर आपका आ जाएगा अहम, आवाम, वयम, वयम, अस्मान, अस्मान, अस्माभि, अस्मभ्य, अस्मभ्य, अस्माकम, अस्मासु। देखिए ये बन गए हैं। इस प्रकार से रूप चलते हैं। ये अस्मद के रूप हैं। किसके हैं? अस्मद। अस्मद मतलब मैं, ठीक है ना, अहम मतलब मैं, तो अस्मद मतलब मैं। तो यहां जो आपका बना है ये षष्ठी, द्वितीया, चतुर्थी और षष्ठी, यहां पर मैं बनता है, मैं, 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 ठीक। ये आपका वैकल्पिक रूप है और विकल्प में ये आपका ऐसे दिया रहता है वैकल्पिक रूप। तो यहां पर आपका ध्यान रखना, मैं मतलब मेरा, और ये किसके, मैं, मेरा या मेरी, इस प्रकार से अर्थ निकलता है। कस्यई रूप यहां लगा हुआ है तो निश्चित है कि स्त्रीवाची होगा। तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा? का, काम, कया, कस्यई, चतुर्थी विभक्ति किसके लिए प्रयोग किया गया है? अब यहां देखें स्त्रीवाची है तो ये तो पुत्र है तो ये तो कट जाएगा, यहां वृषभाय पुत्र है तो ये भी कट जाएगा, इंद्राय ये भी पुल्लिंग है, ये भी पुल्लिंग है, ये भी पुल्लिंग, तो तीनों को हटा दो। हालांकि ये पुत्र के लिए, ये वृषभाय बैल के लिए, इंद्राय माने इंद्र के लिए, और सुरभ्यई, सुरभ्यई माने सुरभि गाय के लिए, सुरभ्यई का मतलब सुरभि गाय के लिए, सुरभि गाय के लिए। तो यहाँ चतुर्थी विभक्ति स्त्रीवाची ये है, स्त्रीवाची ये है, मतलब मैं शब्द किसके लिए प्रयोग हुआ है? आया आंसर। तो इतनी माथापच्ची भी करनी पड़ती है एक आंसर को ढूंढने के लिए। तो आपको, आप बस प्रयोग करते रहें, जितनी बार प्रयोग करेंगे उतनी बार आपका ही क्या होगा, मजबूती होगी। परीक्षा का समय है तो आप पढ़ेंगे तो अभी समय इतना है कि आप बार बार दस बार पढ़ सकते हैं। चलिए प्रश्न क्रमांक सत्रह के बाद अठारह पर चलेंगे। प्रश्न क्रमांक अठारह देखेंगे क्या लिखा हुआ है। मम इत्यर्थे किम पदम प्रयुक्तम। मम इत्यर्थे, मम इत्यर्थे किम पदम प्रयुक्तम, ठीक है ना। तो मम शब्द दिया हुआ है, इस अर्थ में कौन सा पद प्रयोग किया गया है? तो फिर यहां पर देखो वही आ गया है, अहम माम मया, अहम माम मया मह्यम मत मम मयि, ठीक। अब पूरे नहीं लिखूंगा, अब केवल यहीं पर षष्ठी विभक्ति, प्रथमा विभक्ति, द्वितीया विभक्ति, तृतीया विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति, पंचमी विभक्ति, षष्ठी विभक्ति, सप्तमी विभक्ति दिया हुआ है। षष्ठी विभक्ति में मम दिया हुआ है, तो मम मैं यहां देख लो तो यहां षष्ठी विभक्ति का कोई दिख रहा है क्या? इत्यर्थे पदम किम। अभी मैंने आपको ये पूरे रूप बतलाए थे, तो कोई विकल्प का रूप बताया था, वो कौन कौन से में बनता था? द्वितीया में, यहां पर देखें चतुर्थी में, और यहां बनाया था षष्ठी में, बताया था ना, बस इतना देख लिया। अब यहां देखो मम कहां का रूप लगा हुआ है? षष्ठी विभक्ति। तो षष्ठी विभक्ति का यहां केवल मैं दिख रहा है, इसके अलावा कोई भी पद नहीं दिख रहा है, कोई भी पद नहीं दिख रहा। इतना देखो, अगर आप इस प्रकार से देखेंगे तो एक भी पद आपका एक भी परीक्षा में क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। अब आपने देखा, मैच कर लिया। यहां पर चलो मैं आप ये देखता हूं कि चलो द्वितीय विभक्ति का क्यों नहीं माना। द्वितीय विभक्ति का इसलिए नहीं माना क्योंकि यहां माम नहीं है, मम है। पहली बात ये कैंसिल हो गया। फिर इसके बाद यहां में आपने चतुर्थी का क्यों नहीं माना? क्योंकि यहां पर मह्यम नहीं है ये वाला, इसीलिए इसको चतुर्थी का नहीं माना। लेकिन मैं यहां षष्ठी का क्यों माना? क्योंकि यहां पर मम दिया है, मम के सामने भी मैं विकल्प में बनता है, इसलिए मैं यहां षष्ठी का ही माना जाएगा। चलिए, चारों चीजें आपको, सारी चीजें आपके पास जो भी प्रश्न उठ रहा है उसको आपको बोलना है, और वो प्रश्न जब तक नहीं उठेगा तब तक कोई आप क्या है उसका आंसर आप सही नहीं निकाल पाएंगे। ठीक, प्रश्न क्रमांक 18 के बाद प्रश्न क्रमांक 19 पर चलते हैं। क्या लिखा हुआ है? पुत्रस्य इति पदस्य विशेषण पदम किम। पुत्रस्य, तो यहां देखो पुत्रस्य में कौन सी विभक्ति लगी हुई है, तो आपको सबसे पहले तो ये देख लेना, पुत्रः, पुत्रम, पुत्रेण, पुत्राय, पुत्रात, पुत्रस्य, पुत्रे। देख लीजिए पुत्रस्य कहां लगा हुआ है, षष्ठी विभक्ति, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी। तो षष्ठी विभक्ति में आपका पुत्रस्य लगा हुआ है। यहां पर आपको देख लेना है किसी में षष्ठी विभक्ति लगी हुई का, कृपा में लगी है, सहस्त्रम में लगी है, दीनस में लगी है, मे में लगी है क्या, बताइए। तो इसका विशेषण पद मेरा पुत्र या दुखी पुत्र। तो पुत्र कैसा है, पुत्र कैसा है बताइए। यहां जैसे कृष्ण सर्प लिखा, कृष्ण सर्प, ये लिखा। सर्प कैसा है? बोले काला। तो यहां पर आप ये तो नहीं कहोगे मैं सर्प, मेरा सांप, ऐसा तो नहीं कहोगे, नहीं कहोगे ना। लेकिन सांप कैसा है? बोले काला, ये इसकी विशेषता है। ठीक, मेरा तो है, ये सर्वनाम है, ये विशेषण नहीं है। मैं तो क्या है? सर्वनाम है, विशेषण नहीं है। विशेषण तो क्या होगा? दुख होगा। क्या होगा? दुख होगा, दुर्बल होगा। पुत्र कैसा है? दुर्बल है। दीनस्य पुत्रस्य, दुखी पुत्र। मैं माने तो मेरा, मेरा पुत्र, ये सर्वनाम है, ध्यान रख लेना। और सर्वनाम शब्द विशेषण नहीं कहलाता है। विशेषण तो क्या होता है? जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता को बताए वही विशेषण होता है। इसीलिए षष्ठी का तो ये भी है और षष्ठी का ये है, ये तो द्वितीया है, ये प्रथमा है, तो इन दोनों के तो कोई सवाल ही नहीं है। लेकिन यहां पर इनमें सवाल है कि सर षष्ठी इसमें लगी हुई है, षष्ठी इन दोनों में है, तो आपने दीनस्य क्यों कर दिया, मैं क्यों नहीं कर दिया? भाई साहब मैं हमारा क्या है? सर्वनाम रूप है, और सर्वनाम विशेषण नहीं होता है। और यहां विशेषण पद पूछा जा रहा है, तो दीनस, दीन, दुखी, दुखी पुत्र, दुर्बल पुत्र, पुत्र कैसा है? दुर्बल है, इसीलिए दीनस्य पुत्रस्य हो जाएगा इसका विशेषण। आंसर होगा आपका दीनस्य। आगे चले प्रश्न क्रमांक 19 के बाद प्रश्न क्रमांक 20 पर। 20 नंबर का प्रश्न है हमारा भिन्नम। क्या दिया हुआ है? भिन्नम इति पदस्य विलोम पदम किम। भिन्नम इति भिन्नम इति पदस्य विलोम पदम किम। भिन्न शब्द का विलोम पद क्या है? भिन्न शब्द का विलोम पद क्या है? तो विलोम का मतलब होता है विपरीत अर्थ को देने वाला, विपरीत अर्थ का बोध कराने वाला, अर्थात बिल, बिल्कुल विपरीत देने वाला, अर्थ को विपरीत रूप में देने वाला विपरीतार्थक पद कहलाता है। समझ में आया? विपरीत अर्थ को देने वाला ही विपरीतार्थक पद कहलाता है। ठीक, चलिए बात कर रहे थे तो विपरीत अर्थ को देने वाला पद यहां भिन्नम दिया हुआ है। भिन्नम तो सतह, सतह हो जाएगा क्या? सतह नहीं होगा। समम होगा क्या? समम देखते हैं। सममेव होगा क्या? सममेव भी है। अधिका माने अधिक, भिन्न माने अलग, और समम माने समान। सममेव समान ही, इसका अर्थ नहीं। अधिका माने अधिक और सता माने सत। ठीक, तो यहां पर इसका अर्थ आपका क्या हो जाएगा? समम, समम हो जाएगा। ठीक, तो यहां पर आपका यह हो जाएगा। अब मैं बात कर रहा था आपसे कि आपने जो जननी तुल्यवत्सला पूरा पाठ पढ़ा हुआ है, ये हमारे जो चल रहे हैं multiple Choice questions चल रहे हैं। क्या चल रहे हैं? Multiple choice question. और multiple Choice questions का मतलब ही है कि आपको एक प्रश्न रहेगा और एक प्रश्न के चार बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे, जिसमें से एक आंसर हम लोगों को छांटना होता है, उसमें से निकालना होता है। इसमें विशेष रूप से आप लोग ध्यान रखिएगा कि जब भी कभी प्रश्न को निकालना हो तो सबसे पहले तो ये देखना है कि ये प्रश्न पूछ क्या रहा है और इसमें प्रश्नवाचक सर्वनाम क्या है या इन्वर्टेड कॉमा में कौन सा शब्द दिया जा रहा है, उसके बारे में क्या पूछा। जैसे यहाँ भिन्न पद है, इसका विलोम पद पूछा गया, अब विलोम पर ही फोकस करना है।
विलोम का मतलब जस्ट उल्टा, जस्ट उल्टे पर ही हमें फोकस करना है, इसके अलावा हमें किसी चीज पर फोकस नहीं करना। अगर इस प्रकार से हम पदों को करेंगे तो निश्चित है कि हम सारे पदों को कर पाएंगे और निश्चित है कि हम कहीं ना कहीं उन चीज़ों को क्या है अच्छे से कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें हमारे ऊपर डिपेंड करती हैं और इनको अगर हम अच्छे से करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे तो निश्चित है कि हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं, magnet braisn के द्वारा क्लास सेवेंथ से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं के नोट्स दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? नोट्स। और ये नोट्स आपकी परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी है। मैं आपको बार बार क्लास में मैंने दो तीन बार बोला है, क्यों? क्योंकि मैंने देखे हैं और शिक्षकों की मार्गदर्शन में परीक्षा को समय अंतराल में आप उनका उपयोग कर सकते हैं। बहुत कम समय में पूरा एकदम प्रत्येक चैप्टर से जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उनको निकाल निकाल करके नोट्स बनाया गया कि परीक्षा में बच्चा कैसे हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मारे। ठीक, आप अगर हंड्रेड का करके आओगे कहीं पर बाई मिस्टेक, क्योंकि ब्रह्मा तो कोई है नहीं है, किसी के पास ऐसा तो है नहीं है कि बहुत सारा एक ज्ञान पड़ा हुआ है, कहीं ना कहीं जिह्वा है, ये मांस की जिह्वा होती है, कहीं ना कहीं त्रुटियां हो जाती हैं, लेखन पद्धति में त्रुटियां हो जाती हैं, लिखने में त्रुटियां हो जाती हैं। लेकिन जब आप हंड्रेड का करके आओगे तो वो शिक्षक कितने भी अच्छी तरीके से चेक करेगा, आपके भाई साहब 95 प्लस आएंगे नंबर। और जब 95, 95, 95 प्लस आएंगे सब सब्जेक्ट में, किसी सब्जेक्ट में 100 मार दिए, किसी में जैसे मैथ्स है आपका 100 आउट ऑफ 100 जाता है, मैथ्स में बिल्कुल नंबर नहीं कटते हैं, लैंग्वेजेस में थोड़ा सा कटते हैं। संस्कृत एक ऐसा सब्जेक्ट है कि अगर आप लोगों ने थोड़ा भी ध्यान से कर लिया तो गारंटी है कि 99 प्लस आएंगे, मैं गारंटी दे रहा हूं। कहीं पर भी बिंदु इंदु की गलतियां तो हो ही जाती हैं, ठीक, लेकिन आप ये मान के चलो आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट है संस्कृत। और इस प्रकार के ये आप ये नोट्स जो तैयार करवाए गए हैं, ये नोट्स आप लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी है, विशेष रूप से बोर्ड class 10th के लिए। वैसे तो नोट्स बने हुए हैं हमारी सेवेंथ क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक के संपूर्ण कक्षाओं के लिए और सबके लिए विशेष रूप से है, कॉमन चाहे हमारे होम एग्जाम हो और चाहे हमारे बोर्ड एग्जाम हो। ध्यान रखना इस बात का, मैं बार बार आपसे कह रहा हूं कि आपको सूचित कर रहा हूं कि आपको ये पता करके ये पता करना है कि नोट्स हमारे कहां से कैसे प्राप्त होंगे, आप तक आप तक कैसे पहुंचेंगे। मेरी बात ध्यान से रख लेना। चलिए 20 प्रश्न हमारे हो चुके हैं जननी तुल्यवत्सला के। अब आगे देखते हैं। चलिए ये 20 प्रश्न हमारे इसमें विंशति प्रश्नाः, ये हमारे बहुविकल्पीय प्रश्न 20 थे janani tulyavatsala नामक पाठ से। इसके अलावा और अधिक प्रश्नों की जरूरत मैंने नहीं समझी, क्योंकि इसमें बहुत सारे प्रश्नों को तो मैंने थोड़ा सा और रिवीजन टाइप में भी कर दिया है, और आप लोग multiple Choice questions में भी बहुत से बहुविकल्पीय प्रश्न पड़े हुए हैं, तो आप इनको देखिए, इनको अच्छे से देखिएगा, सॉल्व करिएगा। कहीं पर अगर समस्या जाती है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख करके मुझे जरूर बताएं, क्योंकि उनका समाधान कब होगा, जब आप समस्या बताएंगे। समस्या बताएंगे तो उनका समाधान होगा, उनके समाधान पर विचार किया जाएगा और आपकी समस्याओं को हल कर दिया जाएगा। बिल्कुल चिंता करने से क्या होगा, टेंशन लेने से क्या होगा, बोले ये नहीं बन रहा है, ये नहीं बन रहा है। आप किसी भी माध्यम से हो, लेकिन संस्कृत के लिए कोई माध्यम आपका वो नहीं करता, आपको बाध्य नहीं करता है कि आप इंग्लिश मीडियम से हैं, आप हिंदी मीडियम से हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। संस्कृत मतलब संस्कृत, ध्यान रखिए, इंग्लिश मीडियम वाले सीबीएसई बोर्ड वालों में, ठीक है ना, तो सब में संस्कृत है और संस्कृत को मस्ती के साथ ही पढ़ना चाहिए और बढ़िया स्नान ध्यान करके पढ़ना चाहिए भाई, संस्कृत देववाणी है, ध्यान रखिएगा। सर्वे भाषायाः जननी अस्ति, तो सभी भाषाओं की मम्मी भी है, तो पढ़ना तो पड़ेगा। आप किसी भी माध्यम से हो, चाहे आपका इंग्लिश मीडियम हो, हिंदी मीडियम हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, mb बोर्ड हो, लैंग्वेज आपकी संस्कृत कभी चेंज नहीं होगी, संस्कृत का संस्कृत ही रहेगा। फर्क इतना होता है, पाठ का परिवर्तन होता है, तो पाठ से हमें क्या लेने देना, उसकी व्याकरणात्मक टिप्पणी, पाठों से हमें कैसे अर्थ निकालना है, उसको कैसे सॉल्व करना है, ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है। ध्यान रखिए, रट्टा मार पढ़ाई पढ़ना बंद कर दीजिए, दिमाग की पढ़ाई पढ़ो, कम समय में ज्यादा करने की कोशिश करो, ध्यान रख लेना इस बात का। तो आप लोगों के लिए विशेष रूप से आपको मैं बता दूं कि इतना अच्छा कंटेंट के साथ आप लोगों के लिए अध्ययन अध्यापन का कार्य भारत का एकमात्र प्लेटफॉर्म magnet brains ही कर सकता है, जो आपको 100% फ्री एजुकेशन के रूप में दे रहा है। और 100% फ्री एजुकेशन का मतलब होता है निःशुल्क शिक्षा, आपसे कोई भी रुपया पैसा नहीं लिया जाता, आपसे कोई कर देय नहीं लिया जाता है, ध्यान रखिएगा। और यूट्यूब पर सेवेंथ क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक की संपूर्ण कक्षाएं आपको निःशुल्क मिलेगी, यूट्यूब पर पड़ी हुई है, प्लेलिस्ट में जाइएगा, देखिएगा, सब्जेक्ट आप डिसीजन लेंगे, आपका जो सब्जेक्ट होगा आपको कक्षा मिलेगी। फर्क इतना है कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नहीं मिलने वाला, पहले चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, फिर बेल आइकन को दबाइएगा, तो नए वीडियो की अपडेट भी आपको मिलती रहेगी। क्योंकि परीक्षा का समय है अभी हम लोगों का क्या है, एक तारीख से बहुत अच्छी लॉन्चिंग होगी, क्या ये आपका रिवीजन पीरियड चलेगा, ठीक है ना, तो उसमें रिवीजन भी करवाई जाएगी, ग्रामर ग्रामर आपका ग्रामर का पोर्शन होगा, व्याकरणात्मक टिप्पणियां होंगी, बहुत सारी चीजें होंगी, मजा आएगा, सारे टीचर आपके लाइव आएंगे, तो बहुत सारी चीजें होंगी, तो आप मस्ती के साथ पढ़ते रहिएगा। और हाँ, मैं आपको बता दूं कि ये आप जो टैग देखते हैं ना हाई क्वालिटी एजुकेशन का, ये मामूली नहीं है, ये उच्च गुणवत्ता का प्रतीक है। यहाँ पर आपको झोल झमाल नहीं है, फर्जी वाला काम नहीं है। और आपको आप जो बुक आपके सिलेबस में चल रही है उसी बुक के अनुसार आपका पूरा सिलेबस दिया जा रहा है, आप उसको मिला सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक। फिर हाई क्वालिटी का मतलब उच्च गुणवत्ता के साथ योग्य शिक्षकों के द्वारा आप लोगों को अध्ययन अध्यापन करवाया जा रहा है, तो आप पढ़ते रहिएगा, मस्ती के साथ पढ़ते रहिएगा। लेकिन वो नोट्स की जो मैंने अभी चर्चा की है कि magnet brains के द्वारा सेवेंथ क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक के संपूर्ण नोट्स आप लोगों के लिए तैयार करवाए गए हैं, तो वो मिलेंगे कहाँ, तो आप नीचे जाएंगे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप यहाँ पर ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यह जानकारी शीघ्रता से शीघ्रता से ले लीजिएगा और शीघ्रता से शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि आप केवल टेंथ क्लास के नहीं, आप सबके लिए यह बता सकते हैं जो सेवेंथ क्लास के गांव में हैं, जिनके पास ये सुविधा नहीं है, उनके पास मोबाइल तो होता ही है, आजकल गांव में हर जगह मोबाइल पहुंच गया है, तो गांव में जो अपने रिश्तेदार सगे संबंधी मित्र यार रहते हो उनको सूचित कर दीजिएगा कि ऐसी हमारे यहाँ पर व्यवस्था हुई है, तो जल्दी से शेयर कर दिएगा, आग लगा दीजिए, ध्यान रखें और हमारे साथ बने रहिएगा। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।